नमस्ते प्रणाम हमकी साइट लियादो सबके प्रणाम करता हूँ आज सुबह आँख खोलते ही कि इतनी दुख भरी मैसेज मिला मुझे कि समझ में नहीं है कि हम क्या करें सिजन 13 में, वीक पोस के सिजन 13 में हमारे बहुत अजिज मित्र और हमारे दोस्त भी और एक बड़े भाई की तरह सिधार्ट सुकला जी का जब नील सुनने को मिला तो हकीनी नहीं हो रहा था खुद पर कि ऐसा हो सकता है क्योंकि मैं सिजन 13 में हमारी लड़ाईयां भी दोनों भाईयों के होई वो प्यार के लड़ाईयां थी और मैं जब सिजन 13 के बेग बोस से बाहर आ रहा था तो सबसे ज़्यदा अफसोस सिधार्ट सुकला जी को ही हुआ था क्योंकि मैं को बाबा बोलता था और हमारी कोई पहले से पर्चे नहीं थे लेगी बेग बोस के सिजन 13 भी हमारी मुलकातुन सो वो बड़े अच्छे इंसान भी थे अपनी कोई भी बात नी धड़क बोलते थे और इस उम्र में जाना ये कुछ अजीब सा लगा तो क्या बोल सकते हैं बस मैं पर्वान सही प्रातना करोना क्योंकि आत्मा कुसांती दे और ऐसे लोगों को इतनी जल्दी मत बुलाओ इस वक्त क्योंकि अभी बहुत कुछ करना था इस इंडिस्ट्री को बहुत आसा थी उनसे हम सब को आसा थी एक अच्छी परस्टनाल्टी के साथ एक अच्छे विशार धरा के साथ अपने जीवन को चला रहे थे हैं मैं उस मा को साधर परणाम करता हूं क्योंकि आज उस मा पर क्या घुजर रही होगी क्योंकि मैं सिदार्थ बाबा के मा से भी मिला था जब फाइनल में में गया था तो बड़ी प्यारी है वो और मा हम सब हैं आपके सांथ बिलकुल आपने से रहें कि हाँ एक बेटा गया ह है ठीक है अब इश्वर को क्या मंजूर्थ नहीं जानता हूं बट बहुत सारे बेटे आपके हैं जो आपके प्यार के लिए हमेशा खड़े रहेंगे तो दिल से एक दुख भरी बात है क्या बोल सकता हूं मैं बट मैं इश्वर सही प्रात्ना करूना की बगवान ऐसे अच बटेश जा एक बाती शोली स अम्य कर दोड़े हैं दो